गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स अब हम सीखेंगे औ की मात्रा का उच्चारण। यह है स्वर औ, जिसे आप बड़ी औ भी कहते हैं, और यह है इसकी मात्रा। अब हम सीखेंगे औ की मात्रा का उच्चारण। जब क के साथ औ की मात्रा जुड़ी तो ध्वनि सुनाई दी क। ज के साथ जब औ की मात्रा जुड़ी तो उच्चारण हुआ जौ। ट के साथ जब औ की मात्रा जुड़ी तो उच्चारण हुआ टौ। न के साथ जब औ की मात्रा जुड़ी तो उच्चारण हुआ नौ। म के साथ जब औ की मात्रा जुड़ी तो ध्वनि सुनाई दी मौ। र के साथ जब औ की मात्रा लगी तो उच्चारण हुआ रौ। स के साथ जब ओ की मात्रा जुड़ी तो उच्चारण हुआ सौ। त्र के साथ जब औ की मात्रा जुड़ी तो ध्वनि सुनाई दी त्र। इस प्रकार आप क से श्र तक लिखेंगे, औ की मात्रा का लेखन भी करेंगे साथ साथ उच्चारण भी करेंगे। इस प्रकार लिखने से आपको औ की मात्रा का उच्चारण और लेखन आ जाएगा।